अस्सलामुअलैकुम, welcome back to our new vlog. तो फ्रेंड्स, आज मैं आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ आलू चिकन की recipe. बहुत इजी recipe है, अपना टाइम वेस्ट किए बगैर हम चलते हैं ingredients की तरफ। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर मैंने ली है आधा किलो chicken और इधर लिए हैं मैंने तीन आलू मीडियम साइज़ के, इन्हें मैंने इस तरह से काट लिया है। दो मीडियम साइज़ की मैंने प्याज ली हैं, इन्हें भी मैंने काट लिया है और चार अदद मैंने लिए हैं टमाटर मीडियम साइज़ के, इन्हें भी काट लिया है। अगर आप लोग चाहें तो आप लोग ग्राइंडर भी कर सकते हैं। इधर है हमारे पास लहसुन अदरक का पेस्ट और oil. मसालों में हम यूज़ करेंगे पिसी हुई लाल मिर्चें, पिसा हुआ धनिया मसाला, नमक, ज़ीरा, हल्दी, पिसा हुआ गरम मसाला और sabot garam masala. और इधर ली हैं हमने हरी मिर्चें और गार्निशिंग के लिए हम यूज़ करेंगे हरा धनिया। तो अब हम स्टार्ट करते हैं अपनी recipe. तो फ्रेंड्स, सबसे पहले हम oil लेंगे और इसे पतीली में डाल के अच्छी तरह से गर्म कर लेंगे। oil हमारा अच्छी तरह से गर्म हो चुका है। अब हम इसके अंदर प्याज ऐड कर देंगे और जब तक हमारी प्याज का कलर ब्राउन नहीं हो जाता हम इसे फ्राई करेंगे। तो फ्रेंड्स, प्याज को मैंने अच्छी तरह से फ्राई कर लिया है, हमारी प्याज का कलर भी ब्राउन हो चुका है और अब हम इसके अंदर ऐड कर देंगे chicken. अब हम लहसुन अदरक का पेस्ट डाल देंगे और chicken को अच्छी तरह से भून लेंगे ताकि chicken की स्मेल निकल जाए। chicken को अच्छी तरह से भून लिया है, इसकी स्मेल भी निकल चुकी है। अब हम इसके अंदर सारे मसाले ऐड कर देंगे। एक दफ़ा मैं फिर आप लोगों को बता देती हूँ कि मैं इसके अंदर क्या-क्या ऐड करूँगी। तो इसके अंदर मैं ऐड कर रही हूँ पिसी हुई लाल मिर्चें, पिसा हुआ धनिया मसाला, नमक, ज़ीरा, हल्दी, गरम मसाला और sabot garam masala. तो अब ये सारे मसाले हम इसके अंदर डाल देंगे और इसे अच्छी तरह से मिक्स कर देंगे। सब मसालों को अच्छी तरह से मिक्स कर दिया है और अब हम इसके अंदर टमाटर डाल देंगे। जब तक हमारे टमाटर गल नहीं जाते हम इसे कवर करके पका लेंगे। टमाटर हमारे अच्छी तरह से गल चुके हैं, सॉफ्ट हो गए हैं। अब हम इनके छिलके रिमूव कर देंगे। अगर आप लोग चाहें तो ग्राइंडर करके भी डाल सकते हैं, आप लोगों को छिलके रिमूव करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। और आप लोग देख सकते हैं कि मैंने यहाँ पर बिल्कुल भी पानी ऐड नहीं किया है, ये सारा टमाटर और chicken का ही पानी है। हम इसके अंदर ही अपना आलू chicken रेडी करेंगे। तो अब मैं छिलके रिमूव कर देती हूँ और फिर आप लोगों को दिखाती हूँ। टमाटर का काम हमारा डन हो गया है। अब हम इसकी अच्छी तरह से भुनाई कर लेते हैं और अब हम इसके अंदर आलू डाल देंगे और हरी मिर्चें। जब तक हमारे आलू गल नहीं जाते हम इसे अच्छी तरह से पका लेंगे।
तो फ्रेंड्स, हमारा mazedar aloo chicken हो चुका है रेडी। मैंने इसके अंदर बिल्कुल भी पानी यूज़ नहीं किया। अगर आप लोग शोरबे वाला रखना चाहते हैं तो आप इसके अंदर पानी ऐड कर सकते हैं। अब हम इसे डिश आउट कर लेते हैं। तो हमारा aloo chicken हो चुका है रेडी। हमने इसे डिश आउट कर लिया है। ऊपर से हमने हरा धनिया डाल के इसे गार्निश भी कर दिया है। और आप लोग ये recipe ज़रूर ट्राई करें, बहुत इजी recipe है। इंशाल्लाह आप लोगों को ये recipe ज़रूर पसंद आएगी। हम मिलेंगे इंशाल्लाह अपने नेक्स्ट व्लॉग में। तब तक के लिए अपना बहुत सारा ख्याल रखिए, दुआ में याद रखिए। अल्लाह हाफिज़।